लिक्स चोरी करके क्रेडिट ना देने वालों के लिए कुछ सुन्दर बचन और मेरे भाई कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग होंगे first class तो इस वीडियो में आप लोगो को बताऊंगा Dead by Daylight के collaboration के साथ आने वाले Dead by Daylight के mode के बारे में So first of all screen पर आपको इसका post देखने के लिए मिल जाएगा तो first of all बात करते हैं इस mode के नाम के बारे में तो उपर आप इसका नाम देख सकते हो Dead by Daylight मिनी गेम है और official version आने पर ये नाम चेंज भी हो सकता है क्योंकि game फाइलों में code name को यूज़ किया जाता है Troy map को अटाके Akinta map को default map पे select कर दिया गया है तो ये trial of Akinta mode यानी Dead by Daylight का mode आपको Akinta map पर देखने के लिए मिलेगा और ये mode आपको Akinta map में land होने के बाद नहीं बलकि Akinta map के spawn island पर आने के बाद देखने के लिए मिलेगा और इसी mode के जैसा एक और mode पहले भी आ चुका है जो कि Among Us के collaboration के साथ आया था और Among Us वाला mode भी आपको Troy के spawn island पर खेलने के लिए मिलता था तो ये भी आपको Akinta के island पर ही मिलने वाला है इसके अलावा trial of Akinta Dead by Daylight mode को खेलने के लिए आपको score matches खेलने पड़ेंगे अगर आप solo खेलते हो तो इसको आप नहीं खेल पाओगे वैल अभी बात करते हैं इस mode को आपको खेलना कैसे है तो नए Dead by Daylight के आने वाले mode को खेलने के लिए फरस्ट अफोल आपको Akinta map में score matches को लगाना पड़ेगा और जैसी आपकी टीम में total 4 लोग हो जाते है तो randomly किसी भी एक टीम मेंट को यहाँ पर killer बनाया जाएगा और आपके बाकी सभी टीम मेंट survivor रहेंगे और अगर आप यहाँ पर killer बन जाते हो तो यहाँ पर आपको अपने टीम मेंट को kill करना पड़ेगा लेकिन अगर आप killer नहीं बन पाते और आपको survivor का roll दिये जाता है तो यहाँ पर आपको दिये हुए task को complete करना पड़ेगा और अगर आप सभी mission को complete कर लेते हो तो यहाँ पर survivor टीम जीच जाएगी लेकिन अगर सभी task complete करने से पहले killer सभी survivor को मार देता है तो यहाँ पर killer जीच जाएगा इसके अलाबा आपको dead by daylight के कुछ events भी देखने के लिए मिल जाएगे जिसे आप reward को collect कर सकते हो और अगर आपको dead by daylight की skins का लीक चाहिए तो i button में आपको वीडियो मिल जाएगा वहाँ से आप वीडियो देख सकते हो और अगर इंट्रो देखने के बाद भी कोई हरामी मानुस लिक स्टोरी करने वाला है तो तुमारे लिए सुंदरवचन रखे है यार enjoy करके जाना